Hello friends, welcome to royal study. दोस्तों, आज हम मध्य प्रदेश करंट अफेयर का एक टॉपिक लेकर आए हैं आपके लिए। देखिए, अभी हाल ही में ये योजना स्टार्ट की गई है, रोजगार सेतु योजना, और ये आप सभी के लिए काफ़ी आईएमपी है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनना बिल्कुल कंफर्म है। इसलिए हमने इसके ऊपर सेपरेट आपके लिए एक वीडियो बनाकर ला दिया है ताकि आपको सारी जानकारी इसके बारे में मिल जाए और जो लोग भी इसके बारे में जानकारी जानना चाहते हैं उनको भी यहाँ से पूरी जानकारी मिल जाए। यही इसका मत, जो कि मकसद है कि पूरी जो जानकारी यहाँ से मिल जाए, आपकी जो भी एग्जाम है उसमें जो भी पूछे जाते हैं वो यहाँ से आपके पूरे क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, यहाँ पर हम रोजगार सेतु जो है इसके बारे में सबसे पहले क्या उद्देश्य से, किस उद्देश्य से, किसके लिए इसको स्टार्ट किया गया है, क्या करना चाहिए और किन क्षेत्रों में इसके यहाँ पर रोजगार दिया जाएगा, इन सभी चीज़ों को हम वन बाय वन कवर करेंगे, जो कि आपके लिए जानना बेहद ही ज़रूरी है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको बता देते हैं, यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आपको रेगुलर यहाँ पर मिलते रहते हैं। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप और चैनल दोनों को ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, उसकी लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, जान लेते हैं रोजगार सेतु योजना क्या है और ये जो कि मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है। अब देखिए, रोजगार सेतु योजना को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा प्रवासी मजदूरों को रोजगार प्रदान करने यानी प्राप्त करने के लिए शुरू किया जा रहा है या फिर की जा रही है। तो ये मध्य प्रदेश में जो प्रवासी मजदूर है इनको रोजगार देने के लिए स्टार्ट की गई है ये योजना और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा ये शुरू की गई है। इस योजना के अंतर्गत जो प्रवासी मजदूर श्रमिक दूसरे राज्यों से वापस अपने राज्य में लौट कर आए हैं उन्हें राज्य सरकार द्वारा रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। इसका यही मुख्य लक्ष्य है। और रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए प्रवासियों का एक कौशल रजिस्टर भी तैयार इसमें किया जाएगा और काफ़ी सारी चीज़ें इसमें देखी जाएंगी। अब इसका उद्देश्य क्या है इस योजना को स्टार्ट करने का, तो ये भी आपको बता देते हैं। देखिए, लॉकडाउन की वजह से मध्य प्रदेश के जो मजदूर काम करने के लिए अन्य राज्य में फंसे हुए हैं वो अपने घर वापस आ रहे हैं। वापस आए मजदूरों श्रमिकों के पास अपना जीवन यापन करने के लिए रोजगार नहीं है, जिसकी वजह से उनकी आर्थिक दशा भी कमज़ोर हो गई है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार ने मध्य प्रदेश रोजगार सेतु योजना शुरू किया है। इस योजना के जरिए राज्य के प्रवासी मजदूर श्रमिकों को जीवन यापन करने के लिए रोजगार मुहैया कराए गए, यानी इनको मुहैया कराना है इनको रोजगार, और रोजगार यहाँ पर इनका ही मुख्य जो कि मेन लक्ष्य इन्होंने रखा है रोजगार उपलब्ध कराना। रोजगार सेतु योजना 2020 के तहत मजदूरों को उनकी योग्यता के अनुसार रोजगार उपलब्ध कराना और उन्हें आत्मनिर्भर बनाना इसका उद्देश्य है। इसके अलावा योजना का जो नाम है रोजगार सेतु योजना इन्होंने रखा है। किसके द्वारा स्टार्ट की गई है, तो ये मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा शुरू की गई है। लाभार्थी कौन है इनमें, तो राज्य के जो प्रवासी मजदूर है उनको इसमें इनमें लाभार्थी बनाया गया है और इसका जो उद्देश्य रहेगा वो रोजगार उपलब्ध कराना रहेगा। और ये जो योजना स्टार्ट की गई है इसका शुभारंभ हुआ है 27 मई 2020 को। तो इन सभी चीज़ों को आप याद रखिएगा, काफ़ी आईएमपी चीज़ें हैं और आपको हो सकता है एग्जाम में देखने को मिल जाए। देखिए, इसके ऊपर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी कुछ कहा है, वो आपको बता देते हैं।
उन्होंने कहा है कि अपने स्किल्ड श्रमिक भाई बहनों और उद्यमियों को हम एक ही प्लेटफॉर्म पर खड़ा कर देंगे। इस तरह दोनों एक दूसरे के पूरक बन जाएंगे। हमारी कोशिश है कि रोजगार सेतु के माध्यम से हम अधिकतम कुशल मजदूर भाई बहनों को रोजगार दिला पाएँ, ताकि उनकी ज़िंदगी की गाड़ी ठीक ढंग से चल निकले। तो ये इन्होंने कहा है। अब हम आगे बढ़ते थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन आपको देंगे। मुख्य तथ्य क्या है इस योजना के, वो आपके लिए जानना जरूरी है। देखिए, इस योजना का जो लाभ उन प्रवासी मजदूरों को प्रदान किया जाएगा जो अन्य दूसरे राज्य से वापस अपने राज्य में जो है लौट कर आए हैं, उनको ये जो लाभ मिलेगा इसका। और राज्य के इन प्रवासी मजदूरों को रोजगार के अवसर प्रदान किए जाएंगे। इन सभी लाभार्थियों को रोजगार सेतु योजना 2020 के जरिए उनकी योग्यता के आधार पर राज्य सरकार द्वारा रोजगार मुहैया कराया जाएगा। और इस योजना का लाभ उठाने के लिए मध्य प्रदेश के प्रवासी मजदूरों को आवेदन करना होगा। आवेदन क्या किस प्रकार करना होगा वो भी आपको पूरा आगे बताएंगे। इस योजना से लाभार्थियों को मनरेगा के तहत रोजगार भी मिलेगा, यानी मनरेगा जो योजना स्टार्ट पहले जो चालू थी उसके तहत इसमें रोजगार भी दिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कुछ और तथ्य निकल कर आ रहे हैं आप सभी के लिए। देखिए, सभी जो कुशल प्रवासी मजदूर को खुद को पंजीयन जो कि पंजीकृत करने के लिए सांसद रोजगार सेतु योजना ऑनलाइन आवेदन पंजीकरण फॉर्म भरना होगा। अब ये फॉर्म कैसे भरना है वो भी आपके आपको पूरा डिटेल में बताएंगे। रोजगार सेतु पोर्टल पर मौजूद जानकारी में व्यक्तिगत विवरण, शैक्षणिक योग्यताएं, कौशल, पहले की नौकरी, पिछले वेतन, पिछले नियोक्ताओं, मासिक वेतन और प्रवासियों के काम करने के इच्छुक क्षेत्र शामिल होंगे। इसके अलावा अब तक कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के बीच लगभग 6.5 लाख प्रवासी कर्मचारी मध्य प्रदेश लौट आए हैं। अब उम्मीद है कि लगभग 13 लाख प्रवासी मजदूर एमपी राज्य में लौट कर आएंगे। इस योजना के जरिए वापस आए प्रवासी मजदूरों की आर्थिक स्थिति को सुधारना है। अब यहाँ पर इसके बारे में जो कि किन क्षेत्रों में ये रोजगार दिया जाएगा ये जान लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि ये जरूरी है आपके लिए। देखिए, राज्य के जिन क्षेत्रों में प्रवासियों को, मजदूरों को रोजगार प्रदान किया जाएगा वो क्षेत्र है भवन और अन्य निर्माण श्रमिक। इसमें भवन और अन्य जो निर्माण कार्य होते हैं उसमें इनको रोजगार दिया जाएगा। इसके अलावा ईंट भट्टा जो खनन है इसमें इनको रोजगार दिया जाएगा। इसके अलावा कपड़ा जो आ, कपड़ा जो क्षेत्र है इसमें भी इनको रोजगार दिया जाएगा। वहीं फैक्ट्री के कार्यों में भी इनको दिया जाएगा रोजगार। कृषि और संबंध जो है गतिविधियां होती है कृषि से संबंधित, इनमें इनको रोजगार दिया जाएगा। और नेक्स्ट है आपका अन्य सरकारी सेक्टर्स, जो भी सरकारी सेक्टर्स है उनमें अन्य जो जगह रहेगी रोजगार का अवसर वहाँ पे इनको प्रदान किया जाएगा। अब आगे जो नेक्स्ट फैक्ट आता है, क्या क्या इनके लिए पात्रता होगी, क्या इनको जो है दस्तावेज क्या क्या इसमें चाहिए होंगे, तो ये भी आपको बता देते। देखिए, आवेदक जो मध्य प्रदेश का स्थायी निवासी होना चाहिए, ये उसके पास जरूरी है। आवेदक मजदूर, श्रमिक और बेरोजगार होना चाहिए।
और जिनका समग्र आईडी नहीं है, नियत प्रक्रिया अनुसार समग्र पोर्टल पर आईडी जनरेट की जाएगी। यानी जिनका समग्र आईडी नहीं है उनकी आईडी भी यहाँ पर जनरेट की जाएगी। इसके अलावा आधार कार्ड उनके पास होना चाहिए, निवास प्रमाण पत्र चाहिए, पहचान पत्र भी होना चाहिए और श्रमिक कार्ड भी जरूरी है। इसके अलावा मोबाइल नंबर आप सभी के पास है ही सही, पासपोर्ट साइज फोटो भी यहाँ पर अनिवार्य इन्होंने दिए रखा है। तो ये सभी इनके पास होना चाहिए, तभी पात्रता में वो आएंगे। अभी सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। अब आपको बता देते हैं रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ये काफ़ी आईएमपी है और सभी लोगों को हो सकता है किसी को इसकी ज़रूरत पड़े तो आपको यहाँ पर पूरी डिटेल दे देते हैं। देखिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की अगर हम बात करें तो जिन प्रवासी मजदूरों के पास समग्र आईडी नहीं है, नियत प्रक्रिया अनुसार समग्र पोर्टल पर आईडी जनरेट की जाएगी। इनके बाद ही इन श्रमिकों का सर्वे, सत्यापन एवं पंजीयन कार्य पोर्टल पर समग्र आईडी का उल्लेख करते हुए सुनिश्चित किया जाएगा। और इसके बाद जारी निर्देश अनुसार पोर्टल पर समग्र आईडी तथा आधार नंबर अंकित किया जाना अनिवार्य होगा। सर्वे, सत्यापन और पंजीयन उन्हीं श्रमिकों का किया जाएगा जो मुख्यमंत्री जन कल्याण संबल योजना अथवा भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार मंडल कल्याण मंडल में पंजीयन की पात्रता रखते हैं, या जो पात्र प्रवासी श्रमिकों को से निर्धारित सर्वे फॉर्म में जानकारी प्राप्त कर 3 जून 2020 से पहले पोर्टल पर अपलोड किया जाना तथा सर्वे फॉर्म को रिकॉर्ड में सुरक्षित रखे जाने के निर्देश भी दिए गए हैं। ग्राम पंचायत के सचिव तथा नगरीय क्षेत्रों में वार्ड प्रभारी सर्वे फॉर्म भरने में आवेदक की सहायता सुनिश्चित करेंगे। और यहाँ पर जिला कलेक्टर के मार्गदर्शन में सारी कार्रवाई की जाएगी। ग्रामीण क्षेत्र के लिए मुख्य कार्यपालन अधिकारी होंगे और नगरीय क्षेत्रों के लिए मुख्य नगरपालिका अधिकारी तथा नगर निगम में निगम आयुक्त द्वारा अधिकृत अधिकारी यहाँ पर होंगे। तो इस प्रकार आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं जिनको भी करना है। तो यही जानकारी थी रोजगार सेतु योजना के बारे में। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और रोजगार सेतु जो योजना मध्य प्रदेश शासन के द्वारा स्टार्ट की गई है, ये उनका जो है कैसा कदम हो सकता है, इसको भी आप हमें कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट करके बताएगा। तो चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि ऐसे वीडियो आपको रेगुलर मिलते रहे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लीजिए जय भारत।